सो हेलो एवरीवन, मैं आपका दोस्त Pharmacist Hitanshu Toriya आपके अपने इस यूट्यूब चैनल Edupharmacy पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का यह हमारा जो वीडियो होने वाला है वो होने वाला है Gentamicin Sulphate Injection के बारे में। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पूरा दो एम एल का एक पैक आता है जिसमें टोटल जो जेंटामाइसिन रहता है वहाँ एटी एम जी पर रहेगा। बाकी अगर हम इसके कॉस्ट के बारे में बात करें तो इसके एक इंजेक्शन की कीमत है पाँच रुपये। फाइव रुपीज़ में यह इंजेक्शन आपको भारतीय जनौषधि केंद्र पर उपलब्ध हो जाएगा। इसके अगर हम सबसे प्रमुख फायदों के बारे में बात करें तो जेंटामाइसिन एक काफ़ी प्रसिद्ध एंटीबायोटिक इंजेक्शन है जिसका उपयोग गंभीर बैक्टीरियल इन्फेक्शन को नष्ट करने के लिए किया जाता है। यह इंजेक्शन यूटीआई, जिसे हम यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन या मूत्र मार्ग का संक्रमण भी कहते हैं, जिसमें पेशाब में जलन होना जैसे आम लक्षण देखने को मिलता है, तो ऐसी सिचुएशन में इसका उपयोग होता है। यह जो इंजेक्शन है डॉक्टर द्वारा बोन इन्फेक्शन या हड्डियों के संक्रमण के इलाज में भी दिया जाता है। साथ ही सॉफ्ट टिश्यू या स्किन इन्फेक्शन में भी इसे लगाया जा सकता है। चौथा, यह जो इंजेक्शन है मेनिंजाइटिस जैसी प्रॉब्लम में इस्तेमाल होता है। बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस जैसी प्रॉब्लम में इसका जो है काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिल जाता है। इसमें हमारे ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में जो है इन्फेक्शन के वजह से सूजन आ जाती है। एक लंग इन्फेक्शन की परेशानी होती है जिसे हम निमोनिया के नाम से भी जानते हैं, जिसमें बुखार, खांसी, चेस्ट पेन जैसे कॉमन सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। उस टाइम भी इसे दिया जा सकता है। इसके साथ ही हार्ट या हार्ट वॉल्स में इन्फेक्शन के ट्रीटमेंट में भी इसका उपयोग होता है। एक सेप्सिस की समस्या होती है उसमें भी इस दवा को जो है उपयोग किया जाता है। ऑपरेशन के पहले या ऑपरेशन के बाद भी इसे देने पर जो है सर्जरी के वजह से इन्फेक्शन फैलने का खतरा काफ़ी कम हो जाता है। बाकी इसके और भी कई सारे जो है उपयोग हो सकते हैं जो कि डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस अनुसार इस्तेमाल कर सकते हैं। डोज भी अब इसके हम जान लेते हैं, तो इसे जो है आईएम या आईवी दिया जा सकता है और ये जो डोसेज है टोटली डिपेंड करते हैं डॉक्टर और कंडीशन के ऊपर। हालांकि इसे three M G to five M G जो है पर के जी पर डे के हिसाब से लगाया जा सकता है। अगर डॉक्टर डिवाइडेड डोज में देना चाहे तो आठ घंटे के जो है गैप में इसका जो है दूसरा डोज दिया जाता है। साइड इफेक्ट भी इसके हम जान लेते हैं, तो इसके कुछ साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे स्टमक अपसेट की परेशानी होना, उल्टी, सिर दर्द होना, भूख कम लगना, इंजेक्शन लगाने वाली जगह पर दर्द होना। तो ये सब तो हो गए इस इंजेक्शन के फायदे, नुकसान और डोसेज। अगर आपको इस डिस्प्ले में जो इमेज शो हो रही है इनमें से किसी भी प्रकार की आपकी medicine चल रही हो या पहले से इनमें से किसी भी प्रकार की जो है बीमारी हो, तो उस बारे में आपको अपने डॉक्टर को ज़रूर सूचित कर देना है, ताकि डॉक्टर अपने ज़रूरत अनुसार डोसेज में बदलाव कर सकें या ज़रूरत पड़ने पर अन्य दवा को जो है रिकमेंड कर सकें, रिप्लेस कर सकें। तो I hope आपको हमारे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो।
इसी तरह रोजाना आसान शब्दों में दवाइयों से जुड़ी जानकारी पाने के लिए आप अपने इस यूट्यूब चैनल Edupharmacy को Subscribe कर सकते हैं। जल्दी मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद।